हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल ask class में। जैसे आपको पता है कि आपका 15 नवंबर से सेंटअप परीक्षा शुरू होने वाला है और आज है 15 नवंबर और आज होने वाला है आपका हिंदी का पेपर। तो यहाँ पे देखिए, हिंदी का जो Sent Up Exam का ओरिजिनल Question Paper है वो लीक हो चुका है, आउट हो चुका है। और ये जो Question Paper है यहाँ पे देख सकते हैं 100% ओरिजिनल Question Paper है और आज आपको यही Question Paper सॉल्व करने को मिलेगा। तो इसका एक एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एक एक क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हम आपको बताएंगे। एक एक क्वेश्चन आपको याद कर लेना है, घोल के पी जाना है। और इसका पीडीएफ देखिए, इसका पीडीएफ हम आपको बिल्कुल फ्री में देंगे। और इसमें हम लोग क्या पढ़ेंगे तो इसका subjective प्लस ऑब्जेक्टिव, इसका subjective भी पढ़ेंगे, ऑब्जेक्टिव भी पढ़ेंगे। इसका नोट्स भी बिल्कुल आपको जो subjective का नोट्स होगा, ऑब्जेक्टिव का नोट्स होगा, आंसर के साथ हम आपको देंगे। और कहां से download करना है ये भी हम आपको बताएंगे। तो वीडियो को एकदम आप लोग लास्ट तक देखते रहिए, बिल्कुल ओरिजिनल Question Paper है। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को ऑल पे दबा लीजिए, ताकि जब भी लाइव Class हो तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुँचता रहे। और अभी तक आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है सतासी नवासी तीस तिहत्तर जीरो चार। इस पर आपको बोलना है कि सर मुझे व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम आपको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ देंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा देख लीजिए, सेंटअप परीक्षा में कितना क्वेश्चन पूछेगा। यहाँ पे वस्तुनिष्ठ यानी ऑब्जेक्टिव तो एक से लेके सौ तक दिया रहेगा और इसमें से देखिए मात्र आपको पचास क्वेश्चन ही सॉल्व करना है। तो अब एक एक करके क्वेश्चन लगाते हैं और एक एक करके आपको यहाँ पे सॉल्व करना है। तो यहाँ पे देखिए पहला क्वेश्चन आ चुका है कि जाति प्रथा को श्रम विभाजन मान लिया जाए तो यह स्वाभाविक विभाजन नहीं है, यह पंक्ति किस शीर्षक पाठ की है। बिल्कुल एकदम ओरिजिनल Question Paper है और आज आपको यही सॉल्व करने को मिलेगा। तो एकदम इसका subjective ऑब्जेक्टिव हम आपको बिल्कुल फ्री में देंगे और पीडीएफ भी इसका download करके एकदम लाइव प्रूफ हम आपको दिखाएंगे। तो वीडियो को एकदम लास्ट तक आप लोग देखते रहिए। तो ये पंक्ति किस पाठ की है बाबू, तो ये श्रम विभाजन जाति प्रथा पाठ का है। यहाँ पे डी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए दो नंबर, दो नंबर प्रश्न है कि मदन और कासू के बीच झगड़ा क्यों हुआ था। तो मदन और कासू के बीच बाबू झगड़ा क्यों हुआ था, तो लट्टू खेलने की ललक से हुआ था, इसे आपको याद रखना है। ए वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए तीन नंबर, तीन नंबर क्वेश्चन है कि किसकी खोज से हमारी ऐतिहासिक चेतना में नया अध्याय जुड़ गया है। यहाँ पे आपको बताना है कि किसकी खोज से हमारी ऐतिहासिक चेतना में नया अध्याय जुड़ गया है। तो बाबू संस्कृत का यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ए वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। ओरिजिनल Question Paper है, एकदम आप लोग शुरू से अंत तक देखिए, आज यही आपको सॉल्व करने को मिलेगा। चार नंबर क्वेश्चन देखिए कि जहाज के डेक पर खड़े कितने वर्ष के यहाँ पे सर जॉन्स ने देखा कि सूर्य के उपरांत सागर में डूब रहा है, तो यहाँ पे सैंतीस वर्ष के हो जाएगा। यहाँ पे बी वाला आंसर बिल्कुल ऐसे हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए पांच नंबर, पांच नंबर प्रश्न है कि हजारी प्रसाद द्विवेदी को किस रचना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। तो किस रचना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था बाबू, तो आलोक पर्व के लिए मिला था। सी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ पे ये हो गया आलोक पर्व के लिए मिला था। छह नंबर यहाँ पे क्वेश्चन देख लीजिए। छह नंबर क्वेश्चन है कि उच्च श्रृंखला पशु के प्रवृत्ति स्व का बंधन मनुष्य का स्वभाव, यह पंक्ति किस शीर्षक पाठ की है? तो यहाँ पे पाशवी की प्रवृत्ति आ रहा है, तो जो नाखून है ये पशुता की प्रवृत्ति है, पशुता की निशानी है, तो ये किस पाठ की बाबू पंक्ति है? तो नाखून क्यों बढ़ते हैं की पंक्ति है। डी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, सात नंबर क्वेश्चन है कि महमूद गजनवी के बाद किन शासकों ने अपने सिक्के पर नागरिक शब्द खुदवाए थे? तो किन शासकों ने बाबू खुदवाए थे? तो मोहम्मद गोरी, अलाउद्दीन खिलजी, शेरशाह सूरी ने खुदवाए थे। इसे आपको याद रखना है। ए वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है बाबू, बिल्कुल ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर हम लेके आ चुके हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, आठ नंबर क्वेश्चन है कि बेतमा दान पत्र कब का है? तो जो बेतमा दान पत्र है ये एक हज़ार बीस ईस्वी का है। बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और बेतमा दान पत्र कहाँ पे है? तो इंदौर के पास है। अगला क्वेश्चन देखिए नौ नंबर, नौ नंबर क्वेश्चन है कि कुहासा शीर्षक कहानी संग्रह किस लेखक की रचना है? यहाँ पे आपको बताना है कि जो कुहासा शीर्षक यहाँ पे संग्रह है, कहानी का संग्रह, ये किसने लिखा है? तो अमरकांत जी ने लिखा है। इसे आपको याद रखना है। सी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन देखिए, दस नंबर क्वेश्चन है कि निर्मला ने किसे फटी पुरानी दरी दे दी थी? तो निर्मला कौन थी? लेखक की पत्नी थी, और किसे फटी पुरानी दरी दे दी थी? तो बहादुर को दे दिया था। डी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए ग्यारह नंबर, ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि अंग्रेज, यहाँ पर देखिए अंग्रेज कवि टेनिस ने किस लैटिन कवि पर कविता लिखी थी? तो किस लैटिन कवि पर कविता लिखी थी बाबू? तो किस पे लिखा था ये आपको यहाँ पे बताना है। तो किस पे लिखा था? वर्जिल पे लिखा था। ए वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है बारह नंबर की बिरजू महाराज को संगीत भारती में कौन लाया? यहाँ पे आपको बताना है कि जो बिरजू महाराज हैं इनको संगीत भारती में कौन लाया? तो कपिला जी ने लाया था। यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। यहाँ पे एक से लेके सौ तक ऑब्जेक्टिव सबसे पहले पढ़ेंगे, उसके बाद subjective पढ़ेंगे, और ये hundred percent original question paper है और आज आपको यही क्वेश्चन पेपर देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन है कि आंद्रे ब्रेता रेंसो और पाल एलुआर ने मिलकर कितनी संयुक्त कविताओं की रहकर लिखी थी? कितनी कविता यहाँ पे अभिनयों में रहकर कविताएं लिखी थी बाबू? तो तीस कविताएं लिखी थी। सी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। चौदह नंबर क्वेश्चन देख लीजिए कि पेड़ पर कमरा शीर्षक कहानी संग्रह किसकी रचना है? तो पेड़ पर कमरा जो कहानी का संग्रह है किसने इसका रचना किया था? तो विनोद कुमार शुक्ल ने किया था। डी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है पंद्रह नंबर की कौन ठंड से कांप रहा था? तो कौन ठंड से कांप रहा था? तो जो संतु था ये ठंड से कांप रहा था। ए वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए सोलह नंबर, सोलह नंबर क्वेश्चन है कि प्रख्यात शास्त्रीय गायिका गिरजा देवी के जीवन और संगीत साधना पर यतीन्द्र मिश्र द्वारा लिखी गई पुस्तक निम्न में से कौन है? तो कौन है बाबू? गिरजा है, इसे आपको याद रखना है। यहाँ पे बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए सत्रह नंबर, सत्रह नंबर क्वेश्चन है कि सहनाई और काशी से बढ़कर कोई जन्नत इस धरती पर हमारे लिए नहीं है, यह कथन किसका है? तो बाबू ये कथन किसका है? सहनाई आ गया तो समझ लीजिए बिस्मिल्लाह खां का है। यहाँ पे सी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है बाबू, एकदम अंत तक देखिएगा। अठारह नंबर क्वेश्चन है कि वकालत की पढ़ाई के लिए गांधी जी कहाँ गए थे? तो वकालत की पढ़ाई के लिए गांधी जी लंदन गए थे और वकालत करने के लिए कहाँ गए थे? तो दक्षिण अफ्रीका गए थे। अगला क्वेश्चन देखिए उन्नीस नंबर कि शिक्षा और संस्कृति शीर्षक पाठ साहित्य की कौन सी विधा है? तो जो यहाँ पर देखिए शिक्षा और संस्कृति जो पाठ है ये क्या है बाबू? तो ये शिक्षा शास्त्र है। यहाँ पे ए वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए बीस नंबर, बीस नंबर क्वेश्चन है कि भग्गू अगर नरेन घर में घुसे तो साले के हाथ पैर तोड़कर बाहर फेंक देना, यह किसने कहा था? तो ये किसने कहा बाबू? तो लेखक के पिताजी ने कहा था। यहाँ पे बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए इक्कीस नंबर, यहाँ पे 21 नंबर क्वेश्चन देखिए कि क का उच्चारण स्थान क्या है? तो क का उच्चारण स्थान बाबू क्या है? कंठ है। क ख ग घ अंग ये सभी कंठ से निकलता है। सी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए 22 नंबर, 22 नंबर क्वेश्चन है कि जिन स्वरों का उच्चारण नाक और मुंह से होता है और उच्चारण में लघुता रहती है तो उसे क्या कहते हैं? तो अनुनासिक कहते हैं। इसे आपको याद रखना है। डी वाला आंसर यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, अगला क्वेश्चन है तेईस नंबर की अहंकार का, अहंकार शब्द का संधि विच्छेद है। यहाँ पे आपको बताना है कि अहंकार शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? तो अहम जोड़कार होगा। एक एक क्वेश्चन बाबू हंड्रेड परसेंट एकदम सही सही क्वेश्चन है। एक एक क्वेश्चन यहाँ पे आपको सही बता रहा है, बताया जा रहा है, तो आप लोग एकदम शुरू से लेकर अंत तक पढ़िए। चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से शुद्ध शब्द कौन है? इसमें से आपको बताना है कि शुद्ध शब्द कौन है। तो यहाँ पे देखिए प्रणाम जो लिखा गया है ये एकदम शुद्ध लिखा गया है। बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन यहाँ पे पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि मोहन शब्द में कौन सी संज्ञा है? तो बाबू मोहन शब्द में कौन सी संज्ञा है? तो मोहन जो शब्द है ये नाम है, नाम किस में आता है? तो व्यक्तिवाचक में आता है। सी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए छब्बीस नंबर, छब्बीस नंबर क्वेश्चन है कि चित्र शब्द में एक लिंग है। यहाँ पे आपको बताना है कि जो चित्र है ये क्या है, स्त्रीलिंग है कि पुरुष है? तो यहाँ पे पुल्लिंग है, तो यहाँ पे देखिए ये पुल्लिंग है, इसे आपको याद रखना है। बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए सत्ताईस नंबर, सत्ताईस नंबर प्रश्न है कि भाप शब्द है। यहाँ पे आपको बताना है कि जो भाप है ये कौन सा शब्द है, तो ये तत्सम है, इसे आपको याद रखना है। बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, अगला क्वेश्चन है अट्ठाईस नंबर की पंडित शब्द का स्त्रीलिंग रूप है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि पंडित शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा, तो पंडिताइन होगा, इसे आपको याद रखना है। क्या होगा यहाँ पे? तो यहाँ पे पंडितानी होगा, इससे आपको याद रखना है। बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए उनतीस नंबर, उनतीस नंबर प्रश्न है कि हिंदी के कारक होते हैं। तो बाबू हिंदी के कारक कितने होते हैं? आठ होते हैं। सी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे, अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए तीस नंबर, यहाँ पे क्वेश्चन आप लोग देख लीजिए। तीस नंबर क्वेश्चन है कि मछुए ने मछली मारा किस कारक का उदाहरण है। यहाँ पे आपको बताना है कि मछुए ने मछली मारा किस कारक का उदाहरण है बाबू, तो ये कर्म कारक का उदाहरण है।
डी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए इकतीस नंबर, आप क्या राय देते हैं, इस वाक्य में कौन सा सर्वनाम है, ये कौन सा सर्वनाम का उदाहरण है, ये आपको बताना है। तो ये निजवाचक है, यहाँ पे ए वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे बत्तीस नंबर की कुछ लड़के खेल रहे हैं किस विशेषण का उदाहरण है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि कुछ लड़के खेल रहे हैं किस, यहाँ पे किस विशेषण का उदाहरण है बाबू। तो ये देखिए संख्यावाचक का उदाहरण है, बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि क्रियाओं के व्यापार का निरंतरता को कहते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि क्रियाओं के व्यापार की निरंतरता को क्या कहते हैं, तो क्या कहते हैं, वर्तमान काल कहते हैं। सी वाला आंसर यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है चौंतीस नंबर की चिड़िया शब्द है। अब यहाँ पे आपको बताना है कि चिड़िया शब्द में क्या है। तो देखिए चिड़िया शब्द में क्या है बाबू, तद्भव है, इसे आपको याद रखना है। बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए पैंतीस नंबर, पैंतीस नंबर प्रश्न है कि बनावट के विचार से शब्द के कितने भेद होते हैं। तो बनावट के विचार से शब्द के कितने भेद होते हैं, तीन भेद होते हैं। सी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए छत्तीस नंबर, छत्तीस नंबर प्रश्न है कि सपूत शब्द में उपसर्ग है। यहाँ पे आपको बताना है कि सपूत शब्द में कौन सा उपसर्ग है। तो सपूत शब्द में कौन सा उपसर्ग है बाबू, तो स उपसर्ग है। यहाँ पे देखिए उपसर्ग होता है, ये आगे लगता है, पढ़िएगा सपूत, तो यहाँ पे सबसे पहले स आएगा, स उपसर्ग हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे सैंतीस नंबर की बंधु शब्द में प्रत्यय है। तो यहाँ पे देखिए जो प्रत्यय होता है ये शब्द के आखिर में लगता है, तो पढ़िए इसे बंधु, तो लास्ट में आएगा धु, तो धु क्या हो जाएगा, इसका प्रत्यय हो जाएगा। सी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए अड़तीस नंबर, अड़तीस नंबर प्रश्न है कि राष्ट्र शब्द का विशेषण है। तो राष्ट्र शब्द का विशेषण क्या हो जाएगा, राष्ट्रीय हो जाएगा। बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए सपरिवार शब्द में कौन सा समास है। यहाँ पे आपको बताना है कि सपरिवार में कौन सा समास है बाबू, अवयवी भाव समास है, इसे आपको याद रखना है। ए वाला आंसर यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, अगला क्वेश्चन है उनतालीस नंबर की अग्नि शब्द का विलोम है। तो अग्नि शब्द का विलोम का अर्थ होता है उल्टा क्या हो जाएगा, जल हो जाएगा। डी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए इकतालीस नंबर की गुरु नानक क्या कहते हुए अपने प्यार को त्यागे थे। तो जो गुरु नानक थे ये सिखों के पहले गुरु थे और ये क्या कहकर अपने प्राण त्यागे थे, तो वाहे गुरु कहकर प्राण त्यागे थे। यहाँ पे ए वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, ये हो गया वाहे गुरु कहकर। आगे देखिए यहाँ पे बयालीस नंबर की गुरु नानक का जन्म कब हुआ था। यहाँ पे आपको बताना है कि जो गुरु नानक थे इनका जन्म कब हुआ था बाबू, तो चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था। कहाँ पे हुआ था, तो लाहौर के तलवंडी में हुआ था, इसे आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि मोहन छवि रसखान लखी अब दृश्य अपने नाही किस कविता की पंक्ति है। तो यहाँ पे रसखान आ गया तो किसका होगा बाबू, प्रेम ऐनी श्री राधिका का होगा।
सी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए चौवालीस नंबर कि घनानंद ने नादिर शाह के सिपाहियों को कितनी मुट्ठी, यहाँ पे आपको तीन मुट्ठी क्या दिया था ये आपको बताना है, तो तीन मुट्ठी धूल दिया था, तो डी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, अगला क्वेश्चन है पैंतालीस नंबर के स्वदेशी शीर्षक कविता में कविता के रचनाकार हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि स्वदेशी शीर्षक जो पाठ है इसके कविता के रचनाकार कौन है बाबू, तो बद्री नारायण चौधरी प्रेमधन है, इसे आपको याद रखना है। ए वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए छियालीस नंबर, छियालीस नंबर प्रश्न है कि भा, भारत माता शीर्षक कविता में यहाँ पे देखिए कविता किस कविता से संकलित है, तो किससे संकलित है बाबू, ग्राम्या से संकलित है। बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है सैंतालीस नंबर की, यहाँ पे देखिए दैन्य जड़ित अल्पकन, यहाँ पे देखिए अपलकम नत चितवन अंधेरे में चित नीरव रोतन, यह पंक्ति कविता की है। तो ये जो पंक्ति है यहाँ पे ये किस कविता की है, तो बाबू ये भारत माता की है। सी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए अड़तालीस नंबर, अड़तालीस नंबर प्रश्न है कि पुरुष की परीक्षा किसकी रचना है, तो जो पुरुष की परीक्षा है बाबू किसकी रचना है, तो रामधारी सिंह दिनकर की है। डी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन यहाँ पे उनचास नंबर है कि कवि रामधारी सिंह दिनकर के अनुसार जनतंत्र के देवता कौन है, तो किसान मजदूर है, इन्हें आपको याद रखना है। ए वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, अगला क्वेश्चन है पचास नंबर की सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय को हिंदी के अलावा और किस भाषा का ज्ञान था, तो संस्कृत का भी था, अंग्रेजी फारसी का भी था, तमिल का भी था, यानी इनमें से सभी का था। डी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। इक्यावन नंबर क्वेश्चन देखिए कि हिरोशिमा शीर्षक कविता, यहाँ पे आपको बताना है कि हिरोशिमा शीर्षक कविता किस कवि कविता की संग्रह है, तो बाबू ये किसका संग्रह है, तो सादीनारा का है, इसे आपको याद रखना है। ए वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और हिरोशिमा जो कविता है किसने लिखा था, तो अज्ञेय ने लिखा था, इसे आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे बचाना है जंगल को, तो किससे होने से जंगल को बचाना है बाबू, तो मरुस्थल हो जाने से जंगल को बचाना है, इसे आपको याद रखना है। बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। इसका subjective प्लस ऑब्जेक्टिव दोनों पढ़ेंगे, तो बिल्कुल आप लोग लास्ट तक बने रहिए। और इसका पीडीएफ और नोट्स हम आपको क्वेश्चन का भी और subjective क्वेश्चन का भी बिल्कुल एक एक क्वेश्चन देंगे, आप लोग सौ में से सौ आज सही करके आइएगा, ये हमारा गारंटी है। आगे क्वेश्चन देखिए तिरपन नंबर के वीरेंद्र डगवाल के अनुसार हमारी नींद में भी क्या चलते रहता है, तो हमारी नींद में जो जीवन व्यापार है ये चलते रहता है। सी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है चौवन नंबर की यहाँ पे देखिए कवित्री अनामिका का कहाँ के रहने वाली थी, तो जो कवित्री अनामिका है ये कहाँ की रहने वाली थी, तो ये बिहार की रहने वाली थी। डी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है पचपन नंबर की पहली विफलता पर छलके ये आंसू ही शायद प्राथमिक साक्षर दृष्टि के विकास कथा, यह पंक्ति किस कविता की है, तो ये पंक्ति किस कविता का है, तो ये अक्षर ज्ञान का है। और अक्षर ज्ञान किसने लिखा था, तो कवित्री अनामिका ने लिखा था। अगला क्वेश्चन देखिए छप्पन नंबर कि यहाँ पे जीवानंद दास के निधन कितने साल की उम्र में हो गया, तो जो जीवानंद दास थे इनका जो मृत्यु हुआ था कितने वर्ष की उम्र में हुआ था, तो पचपन वर्ष की उम्र में हुआ था। बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि झारपलक किसकी रचना है। यहाँ पे आपको बताना है कि जो झारपलक है ये किसकी रचना है, तो जीवानंद दास की है। यहाँ पे सी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि जीवानंद दास बंगला के किस काल के प्रमुख कवि हैं, तो जो जीवानंद दास है ये बंगला के किस, यहाँ पे किस काल के प्रमुख कवि हैं, तो रविंद्रोत्तर काल के प्रमुख कवि हैं। डी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन उनसठ नंबर है कि टेल्स ऑफ अलमाइटी क्या है। यहाँ पे आपको बताना है कि जो टेल्स ऑफ अलमाइटी है ये क्या है बाबू, तो ये कहानी संग्रह है, इसे आपको याद रखना है। बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए साठ नंबर, साठ नंबर प्रश्न है कि रेनर मारिया रिल्के का जन्म कब हुआ था, तो रेनर मारिया रिल्के का जन्म 1875 में हुआ था। सी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि वैतनिक शब्द का विलोम क्या होगा, तो वैतनिक शब्द का बाबू विलोम क्या होगा, अवैतनिक होगा। डी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए बासठ नंबर, बासठ नंबर स्क्रीन पे आपके क्वेश्चन आ गया कि अपना उल्लू सीधा करना मुहावरे का अर्थ है, तो अपना उल्लू सीधा करना क्या होता है, तो अपना काम निकालना होता है। बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि जो व्याकरण जानता है उसके लिए एक शब्द क्या होगा, तो जो व्याकरण जानता है बाबू उसके हम, उसे हम क्या कहते हैं, तो उसे क्या कहते हैं बाबू, व्याकरण कहते हैं। इसे आपको याद, याद रखना है व्याकरण। यहाँ पे सी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है चौसठ नंबर की पति शब्द का पर्यायवाची, यानी पति शब्द का दूसरा नाम क्या होगा, तो यहाँ पे देखिए पति शब्द का जो दूसरा नाम होगा ये वल्लभ होगा, इसे आपको याद रखना है। डी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है पैंसठ नंबर की निम्न में से शुद्ध वाक्य क्या कौन है, तो इसमें से बाबू शुद्ध वाक्य कौन सा है, तो प्रधानाध्यापक लड़के को चुनाव करेंगे, यही क्या है शुद्ध वाक्य है। बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए छियासठ नंबर क्वेश्चन है कि बिजली चमकती है किस वाक्य का उदाहरण है, तो एकदम ये सिंपल वाक्य है, सरल वाक्य है, यहाँ पे सी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए सड़सठ नंबर, सड़सठ नंबर प्रश्न है कि पीपल, यहाँ पे देखिए बरगद और पीपल की घनी छांव में हमें बहुत सुख मिलता है, इस वाक्य में कौन सा पद बने, तो बाबू इस वाक्य में कौन सा पद बने यहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए ये कौन सा पद बन है बाबू, तो ये क्रिया विशेषण है, इसे आपको याद रखना है, यानी विशेषण पद बन है। यहाँ पे डी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए अड़सठ नंबर क्वेश्चन है कि राम आया और सो गया किस वाक्य का उदाहरण है, तो जो राम है और ये आया और सो गया, तो यहाँ पे देखिए ये संयुक्त वाक्य है, यानी यहाँ पे ए वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए उनहत्तर नंबर कि गौरी शंकर में कौन सा समास है, यहाँ पे आपको बताना है कि जो गौरी शंकर है इसमें कौन सा समास है, तो बाबू यहाँ पे देखिए गौरी शंकर में यहाँ पे कौन सा समास है, द्वंद्व समास है, यहाँ पे बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए सत्तर नंबर, सत्तर नंबर क्वेश्चन है कि लोहा शब्द का विशेषण है, तो लोहा शब्द का बाबू विशेषण क्या है, तो लोहा शब्द का विशेषण लौ होगा, यहाँ पे सी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको बताना है कि खिंचाव शब्द में प्रत्यय है, तो जो प्रत्यय होता है ये शब्द के आखिर में लगता है, यहाँ पे आखिर में लगता है, तो यहाँ पे आपको बताना है कि खिंचाव, तो लास्ट में क्या आएगा खिंचाव, तो आओ आएगा, यहाँ पे आओ प्रत्यय हो जाएगा, डी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि अनजान में जो शब्द है इसमें कौन सा उपसर्ग है, तो यहाँ पे पढ़ना पड़ेगा, उपसर्ग आगे लगता है अनजान, तो अन क्या हो जाएगा यहाँ पे उपसर्ग हो जाएगा। ए वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए तिहत्तर नंबर, तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि जूता शब्द है, तो जो जूता शब्द है ये देशज शब्द है। बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है यहाँ पे चौहत्तर नंबर की तूने गाया होगा कौन सा काल है, तो ये क्या है बाबू, भविष्य काल है। ए वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए पचहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि श्याम आम खाता है, यह किस क्रिया का उदाहरण है, तो जो यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है कि श्याम आम खाता है ये सकर्मक क्रिया है, इसे आपको याद रखना है। ए वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, अगला क्वेश्चन है छिहत्तर नंबर की मेरा एक कुत्ता है जो नेपाल से लाया गया है, यह कि, यह किस सर्वनाम का उदाहरण है, तो ये कौन सा सर्वनाम का उदाहरण है बाबू, तो ये है यहाँ पे देखिए निजवाचक का है, किसका है यहाँ पे, तो छिहत्तर का यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखिए यह मेरा एक कुत्ता है जो, जो यहाँ पे है तो बाबू संबंधवाचक हो जाएगा, जो है तो क्या हो जाएगा यहाँ पे आपको याद रखना है, जो है तो यहाँ पे संबंधवाचक हो जाएगा। बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए सतहत्तर नंबर कि परि, यहाँ पे देखिए परिचारक शब्द का स्त्रीलिंग होगा, तो परिचारक शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा, तो परिचारिका होगा, इसे आपको याद रखना है। ए वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है अठारह नंबर की हे भगवान मेरी रक्षा कीजिए, यह किस कारक का उदाहरण है, तो यहाँ पे आपको बताना है कि हे भगवान मेरी रक्षा कीजिए किस कारक का बाबू उदाहरण है, तो ये संबोधन कारक का उदाहरण है। बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि आंसू शब्द में कौन लिंग है, यहाँ पे आपको बताना है कि जो आंसू शब्द है इसमें कौन सा लिंग है, तो जो आंसू शब्द है इसमें स्त्रीलिंग है, इसे आपको याद रखना है। ए वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि पाकिस्तान शब्द में कौन सा संज्ञा है, तो बाबू पाकिस्तान क्या है, देश का नाम है, नाम किस में आता है, व्यक्तिवाचक में आता है। बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए इक्यासी नंबर, इक्यासी नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन अशुद्ध शब्द है, इसमें से आपको बताना है कि कौन अशुद्ध शब्द है। तो यहाँ पे देखिए इसमें कौन अशुद्ध हो जाएगा बाबू, तो यहाँ पे देखिए जो परीक्षा, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए पक्षीराज लिखा गया ये गलत है बिल्कुल, तो यहाँ पे डी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए बयासी नंबर, बयासी नंबर क्वेश्चन यहाँ पे देखिए बयासी नंबर क्वेश्चन यहाँ पे कि सीमांत शब्द का संधि विच्छेद है, तो बाबू सीमांत शब्द का यहाँ पे संधि विच्छेद क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे देखिए सीमांत जो शब्द है इसका जो संधि विच्छेद होगा यहाँ पे डी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए तिरासी नंबर, तिरासी नंबर क्वेश्चन है कि ण शब्द का उच्चारण स्थान है, तो र यहाँ पे देखिए अण शब्द का उच्चारण स्थान क्या है, तो यहाँ पे देखिए ट ठ ड ढ अ तो ये किस में आता है बाबू, तो ये मूर्धा से निकलता है। ए वाला आंसर यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे चौरासी नंबर कि जिनके उच्चारण में श्वास से पूर्व अल्प मात्रा में निकलते हैं, जिनमें हकार जैसी ध्वनि नहीं होती है, उन्हें क्या कहते हैं, तो बाबू उन्हें क्या कहते हैं, तो अल्प प्राण व्यंजन कहते हैं। बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए पचासी नंबर कि भाषा के कितने रूप हैं, तो बाबू भाषा के कितने रूप होते हैं ये आपको बताना है, तो भाषा के दो रूप होते हैं, इसे आपको याद रखना है। बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, अगला क्वेश्चन है छियासी नंबर की दही वाली मंगम्मा शीर्षक कहानी का अनुवाद किसने किया था? तो किसने किया था? बी आर नारायण ने किया था। डी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए कि माँ जी सोने जैसे बेटे पैदा किया है, ऐसा किसने कहा था? तो इस ऐसा किसने कहा था? तो मंगम्मा की बहू जो नजम्मा थी उसने कहा था। बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए अठासी नंबर कि सीता के को किसने रसमलाई भेजी थी? तो सीता को रसमलाई किसने भेजा था बाबू? तो नारायण की पत्नी ने भेजा था। इसे आपको याद रखना है। बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए नवासी नंबर कि किसे अपने मृत पति पर बहुत गुस्सा आया? तो किसको आया था बाबू? बल्ली अमाल को आया था। सी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है कि बेटी को अस्पताल में नहीं, बेटी को घर छोड़कर जा रही है, ऐसा मानिएगा, यह पंक्ति किस शीर्षक पाठ की है? तो बाबू ये जो यहाँ पे पंक्ति दिया गया है ये किस ये किस पाठ का है? तो ये माँ पाठ का है। डी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है कि शहरों में रोज आकर दही देना और महीने बाद पैसा ले जाना क्या कहलाता है बाबू? बारी कहलाता है। ए वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए बानवे नंबर की उड़ीसा सरकार के वाणिज्य एवं यातायात विभाग में विशेष विशेष सचिव कौन थे? तो विशेष सचिव बाबू कौन थे यहाँ पे? तो बानवे का यहाँ पे बी वाला आंसर, यहाँ पे देखिए सतकौड़ी होता बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए तिरासी, यहाँ पे तिरानवे नंबर कि लक्ष्मी के पति पूर्वज के लिए कितना जमीन छोड़ गए थे बाबू? तो कितना जमीन छोड़ गए थे? एक बीघा छोड़ गए थे। यहाँ पे ए वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। पपाती को किस रोग से पीड़ित बताया गया बाबू? मेनिंजाइटिस, और मेनिंजाइटिस का संबंध बुखार से, इसे आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए पंचानवे नंबर की धरती कब तक घूमेगी शीर्षक कहानी का अंत किस घटना से होता है? तो सीता जब घर छोड़कर चली जाती है तो कहानी का अंत हो जाता है। ए वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए छियानवे नंबर क्वेश्चन है कि माँ शीर्षक कहानी किस भाषा में लिखी गई है? तो यहाँ पे आपको बताना है कि जो माँ शीर्षक कहानी है ये किस भाषा में लिखी गई है? तो ये गुजराती भाषा में लिखी गई है। बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। यहाँ पे देखिए संतानवे नंबर क्वेश्चन है कि कैलाश की पत्नी का क्या नाम है? यहाँ पे आपको बताना है कि जो कैलाश है इसकी पत्नी का नाम क्या है? राधा, इसे आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए कि बल्ली अमाल को कितने नंबर वाले कमरे में जाने के लिए बोला गया? तो बल्ली अमाल को कितने नंबर कमरा में बोला गया? तो 48 नंबर वाले कमरे में बोला गया। यहाँ पे डी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। निन्यानवे नंबर क्वेश्चन देखिए कि माँ जी और उनके पुत्र किस गाड़ी में बैठकर विदा हुए? तो घोड़ा गाड़ी में बैठकर विदा हुए। यहाँ पे ए वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अंतिम क्वेश्चन देखिए सौ नंबर, सौ नंबर क्वेश्चन है कि काला पानी किसका लोकप्रिय उपन्यास है? तो काला पानी किसका यहाँ पे लोकप्रिय उपन्यास है बाबू? ईश्वर पेटलीकर का है। बी वाला आंसर यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। यहाँ पे ऑब्जेक्टिव हम आपको बता चुके हैं। अब यहाँ पे subjective का बारी आता है। तो subjective यहाँ पे देखिए ये आपका अब यहाँ पे गद्यांश देगा, इसको आपको क्या करना है बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पे जो ये गद्यांश यहाँ पे दिया है एक एक करके हम यहाँ पे लगा रहे हैं, इसे आपको क्या करना है बढ़िया से पढ़ना है। इसका हम पीडीएफ आपको देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, आपको बताएंगे। यहाँ पे इसका आंसर के साथ हम आपको पीडीएफ देंगे।
और कहाँ से डाउनलोड करना है अभी हम आपको कुछ बताएंगे। जब ये गद्यांश आप लोग पढ़ लीजिएगा तो इतना क्वेश्चन आएगा और ये क्वेश्चन दो दो नंबर का है। इसे आपको क्या करना है कि लिख देना है यहाँ पे उत्तर के साथ। तो सभी हम आपको देंगे आपको इसका आंसर। फिर आपको यहाँ पे दूसरा गद्यांश आएगा, इसमें से आपको एक ही आपको बनाना है, क और ख में आएगा। तो सबसे पहले क आप लोग देख लीजिए, ये क गद्यांश है और इसका यहाँ पे ये क्वेश्चन है, इससे सोल्व करना है। इसमें से आपको ख बनाना है या नहीं तो क बनाना है, क बनाइएगा नहीं तो ख बनाइएगा, दोनों में से कोई एक आपको यहाँ पे गद्यांश बना देना है। तो यहाँ पे देखिए गद्यांश यहाँ पे आपको पढ़ लेना है। उसके बाद देखिए इस पे आपको ढाई सौ से तीन सौ शब्दों में आपको निबंध लिखना है। यहाँ पे पानी की बचत पे लिखना है पूरा बढ़िया से। उसके बाद यहाँ पे समाज सेवा पे लिखना है, किसी पे भी एक न एक पे लिख दीजिएगा ना, यहाँ पे आपको पूरा यहाँ पे नंबर मिल जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे ग यानी यहाँ पे पर्यावरण पे लिखना है, पर्यावरण पे भी लिख सकते हैं। उसके बाद देखिए कंप्यूटर पे भी आप लोग से लिख सकते हैं, तो हम यहाँ पे कंप्यूटर पे आपको देंगे, आप लोग बिल्कुल ही लिख दीजिएगा। अनुहा यहाँ पे देखिए अनुमान, यहाँ पे अनुशासनहीनता पे लिखना है, या पे कोई एक पे आप लोग लिख सकते हैं। चार नंबर क्वेश्चन देखिए यहाँ पे कि अपने बेटे भाई को अच्छे अंक से उत्तीर्ण होकर देख खुशी में बधाई में पात्र लिखिए। दोनों में से कोई एक का आपको यहाँ पे आंसर लिख देना है। पाँच नंबर का है, यहाँ पे देखिए पाँच नंबर है, यहाँ पे किन्हीं पांच प्रश्नों का ही उत्तर दे और एक एक क्वेश्चन यहाँ पे दो नंबर का होगा। तो यहाँ पे हम क्वेश्चन लगा देते हैं, यहाँ पे आप लोग देख लीजिए सभी का यहाँ पे हम आपको आंसर देंगे। आप लोग यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं या स्क्रीनशॉट नहीं तो आप लोग चलिए बताते हैं कहाँ से इसका क्वेश्चन आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं और इसका आंसर subjective का भी, तो subjective भी हम आपको देंगे। तो चलिए बताते हैं कहाँ से आप लोग डाउनलोड कीजिएगा। तो सभी के फ़ोन में होता है गूगल और क्रोम, तो आपको क्या करना है, गूगल और क्रोम किसी एक को आपको ओपन कर लेना है, खोल लेना है। जैसे ही यहाँ पे आप लोग गूगल या क्रोम आप लोग यहाँ पे खोल लीजिएगा तो यहाँ पे देखिए क्या दिखाई देगा, तो यहाँ पे एक सर्च बॉक्स दिखाई देगा। तो यहाँ पे सर्च बॉक्स में आपको लिखना है ask class, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं ए एस के और फिर C L A double S, ask class यहाँ पे लिख देंगे और यहाँ पे सर्च करेंगे। जैसे ही सर्च करेंगे यहाँ पे देखिए ask class लिखा हुआ आ जाएगा। ask class पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग क्लिक कीजिएगा यहाँ पे देखिए, जैसे आप लोग यहाँ पे क्लिक कीजिएगा यहाँ पे हमारा आ जाएगा। यहाँ पे नॉन हिंदी का क्वेश्चन पेपर आउट हो चुका है, आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। विज्ञान का आप लोग यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन आउट हो चुका है। हिंदी का, हिंदी का हम लोग बात कर रहे हैं, हिंदी का Question Paper subjective objective सब मिलेगा। यहाँ पे अगर ये नहीं दिखता है तो आपको यहाँ पे आना है और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए लिखा गया matric sent up exam Hindi question paper मात्र एक क्लिक में डाउनलोड। मैट्रिक साइंस का यहाँ पे लिखा गया है, मैट्रिक यहाँ पे नॉन हिंदी का लिखा गया है, तो यहाँ से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं अगर यहाँ नहीं मिलता है तो। तो इसके फोटो पे आपको क्लिक करना है और ये जो खोले वाला आ रहा है इसे आपको सिंपल खोल देना है। खोल दीजिएगा तो बहुत ही जल्दी आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, डाउनलोड हो जाएगा। खोल के उसके बाद आपको बैक आ जाना है, बैक आके फिर इसी फोटो पे आपको क्लिक करना है। खोल दीजिएगा तो बहुत ही जल्दी आपको मेहनत नहीं करना पड़ेगा, फटाफट डाउनलोड हो जाएगा। फिर ये पोस्ट ओपन हो गया, आपको अब नीचे आना है। जैसे ही आप लोग नीचे आइएगा यहाँ पे देख सकते हैं ऑब्जेक्टिव का यहाँ से आप लोग सभी का यहाँ पे ऑप्शन यहाँ पे देखिए एक का डी दो का है, बिल्कुल आपको ले जाके ऐसे ही आपको भर देना है उसमें, तो भर दीजिएगा। यहाँ पे देखिए यहाँ पे हिंदी का क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना है तो लिंक पे आप लोग क्लिक कीजिए। यहाँ पे देखिए हिंदी क्वेश्चन पेपर यहाँ पे ओपन हो जो हो जाएगा। अभी जो हम आपको पढ़ाएं इसे आपको डाउनलोड करना है तो यहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। आप यहाँ पे subjective का देखिए Hindi subjective question download link है, लिंक पे क्लिक कीजिए। यहाँ पे subjective का भी यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए ओपन हो गया, एक एक क्वेश्चन है यहाँ पे और एक निबंध लिखने के लिए आएगा उसे भी यहाँ पे यहाँ पे जोड़ दिया गया है। तो एक एक यहाँ पे इसे भी डाउनलोड करना है, आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप लोग डाउनलोड कीजिए, subjective ऑब्जेक्टिव बिल्कुल अच्छी तरीके से पढ़ लीजिए। उम्मीद करते हैं ये आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर और ऐसे अगर आपको चाहिए क्वेश्चन पेपर तो वेबसाइट से आके डाउनलोड कर सकते हैं, हमारे व्हाट्सअप से डाउनलोड, यहाँ पे देखिए हमारे व्हाट्सअप ग्रुप में जुड़ सकते हैं और वेबसाइट से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगली Class में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.